हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Poco M3 Pro 5G phone में Bluetooth keep stopping problem देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को जो है आप लोग कैसे solve कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में bluetooth कीप stopping problem को solve करोगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो bluetooth कीप stopping problem को solve करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को settings में जाना है। settings में जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक bluetooth का ऑप्शन होगा, तो bluetooth के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके फ़ोन का bluetooth ऑफ है तो यहाँ पर से पहले ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है गाइस, बहुत सारे डिवाइसेस यहाँ पर आप लोगों के फ़ोन में शो हो जाएंगे। अगर आप लोगों ने यहाँ पर बहुत सारे डिवाइसेस को पहले कनेक्ट किया था तो bluetooth डिवाइसेस यहाँ पर से शो हो जाएंगे। तो उन सबको जो है आप लोगों को यहाँ पर से डिलीट कर देना है, क्योंकि जितने सारे यहाँ पर डिवाइसेस होंगे गाइस तो उस आप लोगों का उतना ही डाटा यहाँ पर bluetooth का ऑप्शन ले लेके रहेगा और डाटा फुल हो जाने से जो है आप लोगों को bluetooth कीप stopping problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, सिंपली उन डिवाइसेस को आप लोग यहाँ से डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद भी जो है आप लोगों का प्रॉब्लम solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को एक नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, कनेक्शन एंड शेयरिंग का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, इस ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा guys, reset WiFi mobile networks and Bluetooth. तो आप लोगों को इस ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं रीसेट settings का ऑप्शन आप लोगों को एकदम नीचे देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर रीसेट settings करने से पहले आप लोग ऊपर देख सकते हैं रीसेट settings पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों का क्या क्या रीसेट होगा, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर से जो है आप लोगों का वाईफाई का नेटवर्क settings रीसेट हो जाएगा। उसके बाद मोबाइल डाटा नेटवर्क settings यहाँ पर से रीसेट हो जाएगा और यहाँ पर bluetooth का नेटवर्क settings भी यहाँ पर से रीसेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को सिंपली रीसेट settings पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपका फ़ोन का जो भी पासवर्ड है यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद देख सकते हैं ओके का ऑप्शन आ गया है, तो ओके के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों का जो नेटवर्क settings है वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा और आपका bluetooth settings भी यहाँ पर से रीसेट हो जाएगा और आप लोगों का जो bluetooth कीप stopping problem है वो भी यहाँ पर से solve हो जाएगा। उसके बाद भी अगर solve नहीं हो रहा है गाइस तो मैं आप लोगों को और एक settings बताऊंगा। उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है।
नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस ऐप्स का। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है ऐप्स, तो इस ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को इस मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर से आप लोगों को एक bluetooth के ऑप्शन को ढूंढना है गाइस। तो यहाँ पर आप लोगों को ढूंढ लेना है bluetooth का ऑप्शन। आप लोग यहाँ पर से सर्च भी कर सकते हैं और bluetooth का ऑप्शन आप लोग ऐसे भी ढूंढ सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर ही है मेरे फ़ोन में bluetooth का ऑप्शन। अगर आपके फ़ोन में ऊपर नहीं है तो नीचे ज़रूर से आप लोगों को bluetooth का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और आप यहाँ पर से आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। तो जब आप लोगों को bluetooth का ऑप्शन मिल जाए तो उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर इस साइड में क्लियर डाटा का ऑप्शन है, तो आप लोगों को इस क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ओके का ऑप्शन होगा, ओके पे क्लिक कर देना है। और आपका जो ये bluetooth का ऑप्शन है वहाँ पर से हमने सभी यहाँ पर क्लियर डाटा कर दिया है। तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर bluetooth के settings है या जो भी इसने डाटा लेके रखा था जिससे आप लोगों को ब्लू-, bluetooth कीप स्टॉपिंग देखने को मिल रहा है, तो वो डाटा जो है हमने यहाँ पर से क्लियर कर दिया है। अभी जो है आप लोगों का bluetooth प्रॉब्लम जो है वो हंड्रेड परसेंट गाइस solve हो ही जाएगा। ठीक है गाइस, ये कर लीजिए, आप लोगों का bluetooth प्रॉब्लम solve हो जाएगा। उसके बाद भी solve नहीं हो रहा है गाइस, तो आप लोगों को क्या करना है, अपने फ़ोन को एक बार अपडेट कर लेना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है गाइस। तो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पर से settings पे क्लिक करना है। देख सकते हैं मेरे फ़ोन में अपडेट आया है, तो एकदम ईजी है गाइस। अपडेट आने से आप लोगों को एकदम ईजीली देखने को मिल जाएगा अपडेट का ऑप्शन। तो हम अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट लिखा हुआ है, अपडेट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है गाइस, अपडेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके लिए आप लोगों को डाटा को ऑन करना पड़ेगा। डाटा को ऑन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं चेक फॉर अपडेट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं अब डाउनलोड अपडेट का ऑप्शन आ गया है, इस पर क्लिक कर दीजिए और आपका जो ये सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर से डाउनलोड होने लग जाएगा। ठीक है गाइस, तो डाउनलोड होने के बाद आप लोग यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए और आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद भी आप लोगों का bluetooth कीप स्टॉपिंग प्रॉब्लम यहाँ पर solve हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco M3 Pro 5G में bluetooth कीप स्टॉपिंग को प्रॉब्लम को solve कर सकते हो गाइस। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।